तो स्टार्ट करते फिर यह से लास्ट टाइम जो शेर किया स्क्रीन वे बर जरू जो किस ने किया था अर्नमने मानस में किस ने ठीक है मानस तो एक बार कर दे पिटा शेर जब कोई आपकर से नहीं है तीक है मानस कर रहा है ओके रखाता थातो है यूद्व जोड्य आधि पूल अजन पाण वांने है तूरए फोई यह सिर्ब आश्यू तो एक बार जो लास्ट हमें पढ़ा था इद बार पताओ मेरेको कहां से थे स्ट्रॉल करने है उपर की तरफ नहीं हम लास्ट क्लास में तो सेक्टर्स ऑफ इंडियन एकनोमी साथ से लास्ट में लोग आगे तरफ लास्ट में यह था कि हाइड्रोलिक स्ट्रॉक्टर्स तो पहले क्या है यह अम लोगों ने पूरा कर दिया यहां तक कोई प्रॉब्लम सब्सक्राइब नाम प्राइब तो कि यह सब्सक्राइब चलो तो इसके आगे बढ़ते हैं अच्छा यह एक बार मैप भी थोड़ा सा डिसकस कर लेते हैं ठीक है जूम करने के थोड़ा नहीं ठीक है मुझे तो दिखता है बाकी तो तुमको करना है तो पुरा सब्सक्राइब अगर हम बात करते हैं स्टार्टिंग से उपर से अगर हम चलते हैं तो मेजर ली तीन रिवर्स हमारे पास जो है वो इंडिया को यह उसके आसपास जो लैंड है उसको फर्टाइल बनाती है पहली है इंडस जो हमको ऊपर दिखाई दे रही होगी जो की स्टार्ट होती है अगर हम यूपी वाले बॉर्डर से देखें तो आपको दिखाई दे रहा हो जहां पर यह एरो है वहां से स्टार्ट होती है और उसके बाद यह इंडियान मनलब अक्साइचन के नीचे से जो लडाक वाला पोशन है वहां से होती हुई और फिर पीओ जेके में एंट्रेंस होती हुई और फिर पाकिस्तान के थुरू अरेविन सी में चली जाती है ठीक है इसकी कुछ ट्रिब्यूटरीज हैं कुछ और इसकी हेल्पिंग रिवर्स हैं जिसमें हम बात करें तो सबसे प पंजाब बनाती हैं पंजाब मतलब पंज माने फाइव आब माने पानी तो जहां पर पांच तरह का पानी हो वो पंजाब हो गया ठीक है यहां तक क्लियर है बच्चों यह सर पूरे टेरिटरी को चाहे वो पंजाब पाकिस्तान वाला हो या इंडिया वाला हो उसको पंजा गंगोत्री के आसपास वाले एरिया से निकलती है, उपर टेखेंगे उतरा खंड में, वहां से और उसकी फिर ट्रिबुटरी चाहें वो यमना हो या और भी जिसमें बहुत सरी जो रिवर्स हैं वो उसमें आकर के मिल जाती हैं, वो सब देखेंगे, जैसे कि अगर हमने देख गंगा जो वहां से निकल करके आ रही है, और मेजर ली देखो, इस पोर्शन को हम कहते हैं, गंगा यमना का दो आप, दो आप मतलब दो पानी, दो पानी कौन कौन से हो गए, यमना और गंगा, चीक है, ये क्लियर है क्या बत्रों, ये सर क्लियर है, तो गंगा और यमना जाते हैं, वहां पर इन दोनों नदियों का संगम होता है, साथ में एक और रिवर थी, सरस्वती, जो कि अब भी एक्स्टिंट हो गई है, वो दिखती नहीं है, हाला कि कुछ लोग ये कहते हैं कि जमीन की नीचे से वो गंगा यमना में जाकर मिलती है, बट इसे कोई थोश सबूत महीं मिले, इसके लावा गंगा में बहुत सारी नदिया मिल जाती है, और यमुना भी मिलती है, जैसे चंबल है, वो यमुना में जाकर मिल जाती है, और यमुना खुद जाकर के गंगा मिल जाती है, ठीक है, इलहबाद यानि प्रियाग राज में, अब उसका नाम प सब्सक्राइब कर दो अगे बढ़ेंगे बाखी सब्सक्राइब को तो अवाज सही आरीना येस येस यूर क्लास ऑफ फिजिक्स विल कंटीनु इन यूर नेक्स्ट सेशन जब भी वो छे बजे से होता ना शाथ सेकंड सेशन सेकंड क्लास जो होगी आज होगी और वह फिजिक्स की सेकंड क्लास होगी और मेरी क्लास फस्ट होगी यह शफल हो गए हैं यहां तक क्लियर है यह से एक और रिवर हम जो ऊपर देखते हैं तिबत वाले पॉशन में जो चाइना उक्यूपैट तिबत है वहां से प्रहामपुत्र अंग कलती है जिसको हम जांगो बोलते हैं जांगो जांगो ऐसा कुछ बोलते हैं और यह इंडिया में आकर के ब्रहामपुत्र हो जाती ह क्योंकि ब्रहामदेश इंडिया का भी एक नाम है तो इसलिए ब्रहामपुत्र बोला जाता है और ब्रहामपुत्र जो रिवर है यह जो सो कि अ्रुनाचलप्रदेश वाला portion है उसे त्हांग और डिबांग यह धो जगह हैं जहां से वह एंटर कर रही है और इंडिया में आकर के फिर से एक हो जाती है अनुनाचल प्रदेश में और फिर इंडिया में से होती हुई बन जरा बना यह बंगाल की खाड़ी में बनाती है कि कि यहां तक क्लियर है कि वच्चो यह आपको नावागा दो रिवर्स और हम बात करते हैं जो बहुत इंपोर्टन्ट हैं मेजर ली इंडिया के गरम प्रस्पेक्टिफ की बात करें जो मेजर रिवर्स हैं इंडिया की वो सब वेस्ट टू इस्ट फ्लो करती हैं लेकिन दो रिवर्स ऐसी है जो इस्ट टू वेस्ट चलती है और जाकर कर अरेवियन सी में मिलती है वो है नर्मदा और तापती जिसे तापी भी बोलते हैं कहीं जब सर्दार वर्दवभाई पार्टेल लगी है उसी से याद कहा है नर्मदा रिवर पर यहाद रखेंगे और यह दोनों जो है अरेवियन सी में जाकर के खतम होती है धी कर ? उसके नीचे महा नदी है महा नदी पर एक डैम बनाये हीरा कुंDER , हीरा कुंड ऐंच़ सबसे उंचा डैम है याद रखेंगे ठीक है । सतलज पर तबसे बड़ा डैम है उसका नाम है और नीचे महानदी है, महानदी पर सबसे उंचा है हीरा कुन, ठीक है, हाइस्ट और लार्जेस्ट, यह याद रखेंगे दोनों का डिफरेंस, इसके बाद एक और है नागार्जुर सागर डैम, जो कि बना है, पर भी आपने, पर रही है, हीरा कुन डैम, आपने किसके बना है, महानदी पर भीटा, यह बेव बंगाल के साइड में, जो है, देखो डेल्टा बना रही है, थोड़ा बोद अपना, बहुत बार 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 डेल्टा नहीं, छोटा सा, हाँ, उसके बाद नागर्जुर सागर एक डैम है, जो कि कृष्णा नदी पर है, याद रखेंगे, ठीक है, क्लियर रहेगा क्या बच्चों, यह सर्, यह सर्, यह सर्, और लास्क में नीचे करम देखेंगे, तो कावेरी रिवर है, ठीक है, यह सारी नदियां जो है, वो बहुत इंपोर्टन्ट है, एक और रिवर में बताना चाहूंगा तुमको, गोदावरी, गोदावरी को दक्षण की गंगा, या सदन गंगा भी कहा जाता है, ठीक है, वहाँ पर प्रवर जो है, प्रवर प्रजेक्ट है, और गोदावरी पर यह जाकर के बेव बंगॉल में गरते हैं, याद रखेंगे अरेवियन सी में सिर्फ दो ही रिवर जा रही है, जो इंडिया से ही निकल रही है, और इंडिया में ही खतम हो जाती है, वो है नर्मदा और तापती या तापी, इसके लावा एक और रिवर है, जो इंडिया से होके तो गुजरती है, और अरेवियन सी में भी गरती है, लेक जाती है ले लद्दाख वाला portion जो वहां से ट्रेवल करती वी जाती है पाकिस्तान से पूरा होते हुए और लास में अरेवियन सी में जाके मिल जाती है यह क्लियर है क्या यह सब्सक्राइद करने इसको थोड़ा सा स्थोड़ा सा वो मिनिमाइस कर दें विटा कि वन पॉइंट कि मिनिमाइड कि जूम आउट कि यस बस कि ठीक है यह सारे रिवर प्रजेक्स हैं अगर हम देखें तो इसमें कुछ-कुछ मेजर प्रजेक्स मैं अल्लेडी बता चुका हूं जैसे सतलज का हो गया भागडान अंगल फिर आपका ब्यास रिवर पे मंडी प्र याद रखेंगे दामुदर दामुदर रिवर पर यह तो इजी है वो याद रखना चंबल वैली चंबल रिवर पर है वो उसके बाद मैं पताया महानदी पर सबसे हाइस्त है वह हीराकुन डैम यह बता चुका हूं सबसे लार्जेस्ट है वह भांकडान अंगल है सतलज पर ठीक है उसके बाद कोसी रिवर है बिहार में उस पर कोसी प्रिजक्ट है और यह बहुत इंपोर्टन पी इसलिए है क्योंकि यहाँ पर बहुत ज्यादा बार आती रहती है एक चीज और याद रखेंगे कुछ फैक्ट्स हैं जो हम साइड में हम देखते जा रहे हैं जैसे क कि I guess I have stated in correct here upon pay largest है और highest जो है वो भाकरा नागल पर आए मुझे लगता है यह गलत दिखाए ही राकुन पे ही राकुन जो है वो highest ही है just let me re-check it हाँ, hebar тут is the longest and anda atra nangal is the highest धीक है याद रखेंगे कि और में गांधी सागर है राना-पताप सागर डैम है यत घरा यह अव्या आते हैं भी आप लोग याद रखेंगे धीम सरदार सरोबर का मैंने दो नीचे बताया था सरदार सरोबर रखेंगे वह न्यप्रदेश गुज्रात से वह دेडियु जाते में कहा है लीजक मट्रिश कि अऀंड एक बार मैं तुमको अभी ना जैसी चाप्टर पूरा हो जाता है तो मैं आइल गिव यू लाग 5-10 मिनिट्स और हम इस बार इस प्रिजेट्स को एक बार थोड़ा सा और देखेंगे एक बार आल गिव यू सम्टाइम सो देखेंगे चलिए रेनवाटर हार्वेस्टिंग परना और उसको ऐसा बनाना कि हम उसको यूज कर सकें तो लास्ट क्लास में किसने नहीं पढ़ाता पहले हम उसे शुरू करते हैं कौन पढ़ना चाहता है जिसने लास्ट क्लास में पढ़ाता आए चीक है नारायन ने नहीं पढ़ाता कृष्ण ने पढ़ाता और और कौन है दिक्षा बातम ने भी दिक्षा ने पढ़ाता है अच्छा है पर थम वीने भी हाँ चीक है तो जिस स्रीकमिस में हमनें आफ लोगों ने आफ शबाइब पहले मैंद नाराहियन का है तो पर आप में नाराहियन पर रेंवाटर हार्वेस्टिंग वाटर हार्वेस्टिंग शीस्टम एवायबल अल्टरंटेव बोथ socio socio-economically and environmentally first gathering and accumulation and storing of rainwater second practice practiced in area where water scarcity exist third provide water for drinking domestic purposes livestock and irrigation fourth it also increases groundwater water level okay so rainwater harvesting here we have benefits we have to get here why do we need to do the importance of rainwater harvesting is written in the first point we have to see gathering and accumulation and storage of water simple isi bata jab hama baani ko baarish jamb hooti hai toh woh baani hootah kya hai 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 basically baarish ka concept yata ki pahle kachy sarki hootie tii kachy mokan hootie tii kachy minti hootie tii aur woh sare na sare joo paani tha woh sab baarish ka paani dharti me drone water ke rupen store hoot jata hai hai lekin abhi kya hai kyu humne buildings bana dhi hai baut bade bade concrete ke tariqe se kao ka jungle bana tii hai baudh k留言 kya hai kya kya ho ra hai kya raya kya sari problems bada gai hain kya ground water level bauat kama eek example ma tumko dunga sab ko uh ah sabne chinnei ka naam suna chinnei ka yes sir yes sir yes sir yasW yes sir okay sipi yes sir yes sir okay ko hai ba chasya jisne chinnei ka naam naahi suna hai ओकी देखो चिन्ही भारत में एक ऐसी जगह है जहां पर 2019 में आज की बात में कर रहा हूं मैं मैं बात कर रहा हूं जीरो था यानि की बहुत गहरा यानिकर हम 2000 फीट तक सीधे डर्मिन को ड्रिल कते जाएगा हमको पानी नहीं मिलेगा and 2000 feet is a huge huge height now let me tell you what कि यह बात है 2019 की चिन्ने इस वन अप दो बिकेस्ट सिभी इन आप आप कांट्री बहुत ज़्यादा कि कहना चाहिए डेवलेप्ड है एक चीज उसकी में बताता हूं आपको वहां क्या होगा डेवलेप्मेंट के दाम पर वहां पर सब चीजें कॉंक्रीट की बना अब कॉंक होते हैं लेकिन जो पार्क्स वगेरा भी तेसे पार्क हो गए आपके या फिर आपकी जो वोकिंग स्ट्रिप हो गई या फिर आपकी जो भी चीजें जहां पर खेल के मैदान हो गए वो सब उन्होंने कॉंक्रीट के बना दिया और पानी को जमीन में जाने का ऑप्शन ही न मतलब कि वह उन्होंने वाटर को जो नाली का पानी है इतर उदर का उसके सप्लाई करके और उसको भेज दिया नालों में नाले के तुरू पड़े उसमें जहां पर वाटर वेस्टिंग जो है डिस्पोस होता हो यानि कि ग्राउंड वाटर जो है अब घटा चला गया अब लेकिन क्या और यूज कितना हो रहा है यूज डेली का बहुत सारा पानी क्योंकि चेनी जो है वह बहुत ही पॉपुलेटेट इसा हुथ नहीं कि बहुत खाली रहता हो ठीक है तो इंडिया तो अपने आपने पॉपुलेटेट कहना चाहिए यह कंट्री है और उसका भी एक है सक्सिटी जहां पर दूर देश के दूर शहरों के लोगा आकर रहता है तो वहां पर क्या हुआ कि उस वज़ासे पानी जो था फील तक खतम हो गया और बहुत बड़ा क्राइसिस हो गया अब उन्होंने क्या करना शुरू किया कि धीरे-धीरे फिर वह concrete के जो भी उन्हों है कि यहां पर देंगे रिगा बच्चों कि यह सर तो हम पर मैंने आपको लास्टाइम भी बताया था हमने एक इंटरनेशनल एक एग्जांपल दिया था सौड़ अफ्रिका का कि वहां केप टाउन जो उनकी जो कैपिटल है उसमें इस थी ती अभी मैंने आपको इंडिया तो उसको पानी की कमी है वहां पर ही यह काम होगा और यहां पर पानी है बहुत सारा वहां पर रेनवाटर हर्वेस्टिंग करने का मतलब कोई बहुत बनता नहीं है कि उस पानी को नहीं करें पर दोन झालने को करना करनेकी इसे राजस्थान को रहाँ पर वहां पर सब्सक्राइब करना ही दिकरहर उसको करने उसको करना देकि तोबिस घंटे वारिश कंभी होती है इसकोछरा पूंजी ici पर तो बारिश बहुत बढ़ी होती है चलिए आगे बढ़ेंगे रोग जी पत्वा इसको प्राइब करानी बन कर दें क्या फिर नहीं जैसे आप घर बना रहे हो घर तो बना होगे सड़क बना लो सड़क तो बना होगे लेकिन सड़क के साइड में थोड़ा पैसे जगर आप और अधर वापस जा सके अंदर बारिश्का पानी जो है वह आधि की में जाए और साथ के साथ ग्रांड्स हो गए हमारे फिल्ड्स हो गए फोट के रणिंग्ट्रेक्स हो गए उसको हमें ठोड़ा सा यह करना है क्या बोलते कच्छा मित्ति कर रखना थाकि यह पानी जो है वारिश कर अंधर पर तो तॉर एस सीमेंट नहीं उस कर सकते कॉंक्रीट के समय समय स्वारत बिल्डिंग देहने जाएगी इस से ने ने वो बाटर अब्सॉर्ब्शन की बात करता है अब मुझे एक बात बताओ ग्राउंड में पहली चीज जो अल्रेडी मिटती है ठीक है उसके उपर कॉंक्रीट लगाने से वो भी जो मेहंगा सिमेंट इसको एक्सपेरिमेंट किसी हुआ बनाओ गई या आफिर बनाया कोई लॉजिक बनता है उस पैसे को रिसोर्स को कहीं और बिदर यूज़ कर सकते हैं ये सरे जैसे अलेक्स करने का सोच रहे हैं कि इलेक्ट्रिकल कर से हम पॉल्यूशन और ऐस बनाओ जो उसका कुश्यन है वो यह बोल रहे हैं कि जो पानी हम जाने के लिए हम बात करेंगे कि वह सीमेंट जो हम लगाएंगे तो सीमेंट भी रहेगा ग्राउंड जो है खिए और पानी पहले जाएगा प्वाट टो जो सीमेंट थे वह एब्सॉप करें पुछ पाट तो भी लेगा और हम फुछ पानी है ही नहीं तो थोड़ा भी पानी है अगर हमारे से बच रहे चू जो हमारा पढ़ गया फिक है तो यह दो सारी चीजे हम जो कि हम कहीं और इसकर सकते उस पानी को और अच्छे से फिल्टर करने में या पर कहीं से उसे टांस्पोर्ट कराने में तो वो चीजे फिक है जमीन से जोड़के तो शोड़के तो स्टोर करते हैं तो वो ग्राउंड वोटर लेवल को बढ़ाएगा नौ टेखनीक्स ऑफ रेंड वोटर हर्वेस्टिंग की क्या क्या टेखनीक्स है वो पढ़ेंगे तो सेकिंड कॉन पढ़ना चाहता है किसने बोला था तर में आई ठीक है प्रिश्ट बिटा पढ़ो इकपर टेखनीक्स अ वोटर हर्वेस्टिंग फस्ट रहवेस्ट इन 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 आं इंधाने लेज़ हैं उब्टिंग सिट्थ एं रेंड रावेस्ट वार्वेस्ट इन अश्ट समे रेंड य जिदश तर एंडेश इन लेविट इन चीज मैंपर लेप्र बार्वेस्ट झाहता है आफेहली ये बन कुलãos आप लेडिस्ट फेस्iping侌यानीह, सबस्थेया बेर अपिंछे गल्धलार में वाइक्टरूरा भाम। भी रार्ष यावईक्टी उड़र्य। स्थेल थरां कले इंदिनि ओ। गा Caleb, आप फेस्थेलोग ताथजन भलार श्राथर। In arid and semi-arid regions, agricultural fields were converted into rain-fed storage structures that allowed the water to stand and moisten the soil like chadins in jassalvane juhads in other parts of Rajasthan. Second method, methods used in India nowadays commonly, a construction of pipe. Okay Arnav, can you please tell me what the first and second meaning of this, like the first paragraph, which I have started, and A portion. Just tell me. Sir, first paragraph mainly, we are talking about the old people, which are in the first time, our father's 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 father. Sir, I mean, there was so much knowledge about rainfall and the environment that they had to harvest, they were able to install good systems and measures. Like here, there was also written that they had an in-depth knowledge about rainfall and resigns. If we compare it with today's conditions, then we are just in the name of modernization, industrialization, that we have to develop. But they had a lot of knowledge from us. And that's why they were able to keep the rainfall in the same way. Sir, in this part, we are saying that the Himalayas, the hilly regions, there is a way of rainwater harvesting, where they are making diversion channels. They are making gulls, or they are making gulls. and they are making gulls, and I think the channels, they are making gulls like a pipe, and the water is making gulls on the roof top, or the rainwater is making gulls, they are making gulls on agriculture, and the way they are making gulls, and the way they are making gulls. Okay, very good. Okay, very good. See, the first thing we have to understand is that the old generation of us was aware of that if we use more water, then there is a limit of water. There is no limit of water in this world. And we also know that the sea, or the ocean of the water, we cannot use it. Because it is a lot of food. So if we try to convert it in fresh water, then it will cost us a fortune. Okay? So the fact that we have available water, we will have to understand it. We will have to use it right. So what do we do? We have to keep it very well. We have to keep it very well. In the first place, if someone has gone to the village, you have seen it, there were a lot of water. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. ... If we talk about a hill-water area, mountain area, mountain area, they have ... there are divers and channels, like glaciers or places. So how do channels make them? आप में जिसमें कोई खेत देखें हैं? खेत के साइड में कुछ छोटी छोटी नालिया टाइप की होती हैं लग जी नाले टाल ये टर तो चैनल से चला जाता है हर जगा हा, बिलकुल, बिलकुल न हम कर सबसहे हैं। को अब है времras... बेरद लोग पत्थर को अच्छी है, बाद में अच्छे हैं। किस्टमाईज करके उनको गल्स या कुल्स का जाता है वो बेसिकली गल्स माने गलिया होते हैं जो उससे वो वर्ड्स रडाएव और वो छोटी चोटी जो नालिया टाइप बना देते हैं उसके थू थूँ पानी जो है वो पाईप के थूँ जाता है दूसरे चैनल से थूँ आइब कर संगे डाएव वो जो बो एक जो किलाक चाहिए वो एक,नि नगा मेंक आप Dang ए तर आप गामांईगे जिए आपने जो रोच नहीं होती है जो कि कहना चाहिए वो एक फिर्जन offended तो यहां तक लिए रहे आगे बढ़ें ये सब मोख्षिका आई ये क्या मोख्षिका तो शायद नहीं है नाच नो सिर ओके चीख है निधी निधी ये सर बेटा बी और सी पोइंट चरह बताओ क्या बोल रहे हैं तरह मतलब बताओ क्या है इनका थोरा थोरा समझ मैं है मुझे कि जो समझ मैं वो बताओ मतलब सर जब पहले जब बारिश हुआ करती थी तो उसको हम रेन वाटर है अर्वेस्टिंग तरूस को स्टोर कर लिया करते थी जिस्टरा राजस्थान में हुआ होता था और स्टी पॉइंट स्टी समझ निया रख स्टी सब्सक्राइब करते हैं जो कि इस्टोर करते हैं ड्रिंकिंग वाटर को ड्रिंकिंग वाटर के लिए और पर्टिकुलरली हो जाता था हमें राजस्थान में देखने को मिलता है और सी पॉइंट में जो है वो फ्लड प्लेन होते हैं बे और बेंगोल में तो लोगों ने वहाँ पे अपने फिल्ड में जो है वो बनाने शुरू कर दी है चैनल आपने पताया था जो अभी छोट अच्छा यह बेसिकली क्या होता है कि राजस्थान जो इलाका है वो काफी सेंडी वहां पर आपने देखा होगा जो है क्या बोलते इसको जो अपना मिटी है वहां की बहुत सेंडी है जो स्वाइल हो बहुत सेंडी है और पानी क्या होगा सारा का सारा वेस हो सकता है उसमें तो वो लोग क्या करते थे वो रूफ टॉप वोटर हार्वेस्टिंग यानि वो च्छत के ऊपर एक ऐसा एडिया बनाते थे कच्छी मिठी का पीडी मिठी का जिसके तुरू वहां पर पानी स्टोर कहजा सेगे ठीक है और वहीं से उसको यूज कहता था यह मिजरली राजिस् है जहां पर जो प्लेंस हैं जहां पर फ्लेडिंग का इशू रहता है जहां पर पानी का प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा पानी है तो वहां पर उन्हों को डाइवर्शन के लिए चैनल बनाए जैसा कि मैंने ऊपर भी बताया था जिससे कि कहीं जो फ्लड है उसको पॉइंट समाज आव लें तो यह साथ यह सही होता है कि और कोई और बताएगा जेटन नहीं पूला मनुज ने मनुज अभी एक सिकंद्ट जेटन यह सब बताओ जरू क्या मतलब है डिका क्या हुआ चल मनुज तुमेर एक बताओ यह सर यह हमें बता है कि जैसे कुछ राजेस्तान में दिखते हैं हमें तो वहां पर जैसे जो स्वाइल है वह जड़ातर मॉइस्चर अगर एरिया में हमें वह कोशिश करते हैं कि जितना पानी आए ज्यादा से ज्यादा पानी अगर कोई खेती वाला इलाका है है जो जैसल मेर वगरा में यूद होता है और इस टेकनिक में क्या करते है कि वह जो खादिन से एक कोई टेकनीक है जिसमें को पोशिश करते हैं कि जो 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 फील्ड हो थोड़ा नीचे की साइड रखे ताकि वहां पे पानी जो है ज्यादा एक तरीके से गढ़्डे जैसा हो जाए कि जो अपर लेवऑल हो खेद के लेत तोड़ा ंच रहे ताकि जो पानी हैं वह ज्यादा से ज्यादा ग्राउं तक बहुशि और वह ज़ाद ज्यादा से ज्यादा पानी अबब्सर्व कर सबसें कि शेरा प्लियों कर देखो हां काफियत तक ऐसा सही है देखो इसको ऐसा समझना पड़ेगा कि जितने भी सेमी एरेड या एरेड मत्तब जहां पर रेतीली मिट्टी हो सूखा रहता हो जहां पर उस तरहां पर कि वहां पर उस तरह के जो रेन फैट स्टोरे स्ट्रक्चर उस तरह के बनाएते कि जो जो स्टैंड जो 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 वाटर है वहां पर उसको स्टैंड के जासे कि उसको रोका जासे के और मॉइस्टन के जासे को स्वाइल को ज्यादस ज्यादा जहां पर आपको अग्रिकल्चर कर कि जो जो मिट्टी है उसके स्लोप बनाए जाते हैं जिससे जो पानी है वो अंदर तक जा सके स्वैल के ताकि ज्यादा ज्यादा मुश्चर टैप्स तक बैठ सके और उन्हें जोहड़ बोलते हैं जोहड़ मतलब समझे से छोटा ताला एक तरह का सर इसके एडवांस टक्निक ऐसे हो सकती है कि हम प्लास्टिक की बॉल्स जो होती है उसको पूरे एक लेक्रों से ढख दें जिससे रेट ऑफ एवापरेशन कम हो जाए हां वो ठीक है लेगा उतना गाउंवाले के पास उतना वो नहीं है ना इन्फराग नहीं उतना पैसा है ग स्क्राल कर दें इसको मानस कि अनम कि अनम कि अनम कि यह सर्थ तुमने पढ़ा था कल यह सर्थ अच्छा कर एक बच्चा आया था उसने अक्षर नहीं पढ़ा है और कौन पढ़ना चाहरा था तुम पढ़ उसके तुमारे बाद दिख्षा पड़ेगी तौनों लूग पढ़ेंगे यह सकंद पढ़ दो इत्वर पले method used in India nowadays commonly construction construction of pipes digging and riftling of duck wells and that is चीजिब उर्जास्टन लप्ट घर्शस्वां आदर्ण लेक्सान अन्समा स्ट्यास्ट वें प्रिटा बस पहले हमें परस्ट वाल सेकेंड पंट है वही पढ़ना था के आगी हम बात में चलेगे सेरे इसको तो समझ नहीं चले पहले सको समझ करें आज कलम क्या यूज कर रहे हैं इंडिया में पाइपस वाला जो पानी आपने दिखा होगा अक्सर आपके घर में भी जो पानी आता होगा पीवी सी पाइपस के तुरू आते हैं तो उसका एक काम कर रहे हैं दूसरा है डिगिंग एंड रिफिलिंग एंड उस सब्सक्त में ने में पानी र्यवार और हमसे पाद में यूज कर दूसरा चेक डैम्स बनाने हमें के बारे में अल्राइड़ी काफी बाते कर चुकें तो मुझे लगता है सबको पता होगा ठीक है राजस्थान में अंडर्ग्राउंट टैंक्स बनते हैं ठीक है और ये बिसिकली अगजा मिनसकी तो अब झाम वह डूस्टर कर सकते पानी दूसरा एक क्तिक युवर्ट ऑनल हो कि इतना पानी है कि इतना दिन तक हम यूज कर पाएंगे ठीक है यास सिर्ड ओके रेन वोटर हार्वेस्टिंग पढ़ना है हमें चलो एक बार प्रथम तुम्ही पढ़ दो फिर आगे इसके दिक्षा से पढ़ाएंगे राजिस्थान के कि अपके है रान्वार हर्वेस्टिंग्स रूफटोप रान्वार इसकले कुलेशिंग त्विसफफ पिन उसेंग इसद अन झाल प्रिक अंद गोर चूंस ठाइस्पिट एग्सम आपिट थि एट वाट जो सम्र इमधिए इसाज ऑ्स एक्सीड वाटर प्रॉम दा संप इस टेकन तु दे वेल वाटर फॉम दा वेल रिचार्ट दा अंडर गाउंड टेक टेक वाटर फॉम दा वेल लेटर तर संप क्या होता है अब आगे बारे पड़ना अब को अब कर अब दो लूटर वेल प्रॉफ टॉप रेट वोटर हर्वेस्टिंग का बेसिकली पाइप मैंने बताया जैसे पी वीची पीवीची होता है पॉली विनाइल क्लोराइड यह केमिकल है उसके तुरू वो इक पाइप्स बनाए जाते हैं आपने देख्योंगे पाइप वो क्रेश प्रास्टिक टाइप होता है उसके तुरू पानी जो है चैनल किये जाता है एक दरह से दूसरे ज़ता है इस रेइन वाटर च्छते जो करते से कि इस तरीका था कि उसमें लेर्स लगा दे हैं जो इसमें बतनी इसमें अफंक तो तरह का एक ना कहना चाहिए पैप जो तंकी हमारे जहां में लगी हुथे ना तो एक तरह का टैप कवार आया था था तोड़ी दनों पर पता नहीं आप लोगों इसको देखा है या नहीं देखा है एक अरांड त्री टू फोर इंच की लंभाई होती है और वह पानी की जो आपकी तंकी होती है टैप होता है उसके उपर उसको लगा दिया जाता है और जो जो डारेक्ट टैप वोटर रहा है उसके लिए वह साफ होता है तो उसको फिल्टर करने के लिए लिए तो वही टेक्निक हो है हम प्राणने जमाने में रूफ्ट वोटर रेन वोटर खालवेस्ट की आप अंडर्रांड पाई टेक्स वोटर तू संप फोर इमेरियेट यूस संप एक तरह का ऑदी टायप होती है एक चोटा सा समझो ज्याना चाहिए नाद थाए पोटी है तो इसमें पांडी को एड़ आड़ा जो पाई होता है क्लिए वह सीदे वहां ले जाते हैं आप में से किसी गाउं में किसी में पश्ण ओ चारा खाते वे देखा है अना खाते कि तरह और सम्त के तिलों या डर्ट फानिव्ट्र यूजिसम कर सके थे तक इसे राजिस्थान में जो डिय्यों होते थे अदिन गर्रेईट यूट इनधर रेने वाटर हार्वेस्टिंग उती थी सरून तर उनमें भी संप का यूज होता था अंडर्ग्राउंड वोटर हर्वेस्टिंग का भी उप्षन था उसमें भी रूप टो पॉटर हर्वेस्टिंग का भी तो टैंक बनाई जा देते वहां टैंक का भी होता था तो तो आगे बढ़ेंगे इसको एक्सिस वोटर प्रॉंब जादा पानी संप में करता है तो उसको क्या करते थे ले जाके कुवें में डाल गेते हैं अब कुवां बेसिकली दो काम करता है वारे एक तो डारेक्ली वो पानी जो है वो जो मिट्टी विगरा है वो नीचे बढ़ जाएगी और पानी जो फ्रेश च्रेश करें और निचर नीच जाएद का है उपानी कााली के वह जितना ऑप वी है प्रिखल चाही की जाटाई है तो जेए बिच भंई उसको सोकती रहेगी और नीचे चीनलीत ता रहें sponsor जिखांट राइग कि जो वोटर का जो है वो जो वेल का जो वोटर है वो अंडर्ग्राउंड के लेवल को बढ़ाता है रिचार्ज करता है आगे सब्सक्राइब कि बाद दिख्षा इसको पड़ते बिटा है कि यह सब कि राजस्थान में टैंक्स मैंने जैसा कि पहला ही बदा ठीक है एक बाद दिख्षा इसको पड़ते बिटा है कि इन लगे सब्सक्राइब एन अरी दी जिसन अफ राजिस्थान पारिकुली इन बिकनेर फलोदी आं परमार अल्मस्ट अल्मस्ट आल्मस्ट अल्ट अल्मस्ट अल्ड़ अग्ड़वाट अग्ड्राउंड तांग्ड्वाट स्लेज अ ट्धिव उन ग ट्राउंड अल्मस्ट अधिन अज चर्विस्ट लंग्या थार य्चेया को यस मथर्वाट है अंड़ म।र्वाट है इंक दो शो एलिन अल्मस्ट अंट्स और प्यूल्मस्ट और आाव ऑनीजा रहा ऱे जो थाप्ड रोफ गेल नीज लाग रैंच वल शुकाटार्चों के प्रखेंग प्रटेशन से कैडलाज ति एंग सामधा पालर पानी तोट जिक्षी पर बने लुग से वेख रिए सब्सक्राइब करते हैं यहां जहां सूखा है जहां सूखा है जहां रितिले मिट्टी है वहां पर यूज करते हैं और बेसिकली ज्यादा तर वह अंडर्ग्राउंड सब्सक्राइब करते हैं जिसको स्टोर करते हैं पानी की बात हुई थी पहले हम नॉर्मल घरों में भी होता है यह काफी बड़े होते हैं तो लगब जैसे बड़ा कमरा क्योंकि बहुत सारे लोगों को पानी की यूज करना है तो जदा बड़ी जिगह चाहिए ना हमको है ना जो आपको माप यहां पर दिखाए देरी जो इसकी यूनिट्स दिखाए देनी है वो से थोड़ा बड़ा ज्यादा हो सकता है लग लग जगवा पर डिपेंडिंग ओन अवेलेबल लेकिन हा यूजरी ओल्मॉस्ट इतना ही होता है काफी बड़े कमरे के बरावर होता है ठीक है बिल्ट इंसाइड थी में हाउस और दी कोडियार यानि घर के घर के आंगन में या घर के नीचे ही उसको बनाया जाता है तक आया जाती है हुआ है यहां पे ऐसी टेक्नीक यूज नहीं पानी बचा सके और थंडी जगहा पे यूज करते जिससे बरफ ना जगे तो यह एक शेप्टर पूरा हो गया मैं आपको ना इक बार जो डैम्स का जो लिस्ट को यहां पर कह रहे है ना हाँ ओके से जो अभी डैम्स का लिस्ट आया था ना वहां पर लिकिया एक बर इसको थोड़ा सा मिनिमाइज कर दे एक स्क्रीन पर पूरा ठीक है यह प्रजेक्स आपको दिखाए दे रहे हैं आपके रिवर के नेम दिखाए दे रहे हैं आपको सम्पेक्स भी दिखाए जा रहे हैं I give you around 10 minutes और यह 10 minutes बाद मैं आप से पूछूंगा सब से जस्ट गो थू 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 थेम I give you 10 minutes it's 5 o'clock now I give you like 5 10 10 minutes दे रहा हूं and ask I'll ask you a like oral test sort of thing ठीक है तो your time starts now Especially वो बच्चे जिन्होंने आज पढ़ा है और जिन्होंने last time पढ़ा था इस chapter को दोनों मैं especially उनसे भी पूछूँगा साथ मैं उन बच्चों से भी पूछूँगा जो नहीं पढ़ रहे हैं कि कुछ के नाम मैं continuously बोलता रहता हूं लेकिन वो लोग ना तो पढ़ने में आ रहे हैं ना फिर वो उसमें आ रहे हैं तो अगर आपको मुझे लगता है कि थोड़ा सा या तो मैं अगला अगर PTM होता है या कुछ होता है तो I'll have to have a word with your parents तो थोड़ा सा पढ़ने में इंट्रेस्ट लीजिए सब लोग ठीक है और ठीक है तो I'll your time starts now तो अगर उसको फटा-फट से पढ़ो मैं सबसे पूछने वाला हूं ठीक है झाल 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 यह चैट करने से बेटर रहेगा कि आप लोग जो मैंने हूं आपको जो क्लास वग दिया इस पर थोड़ा सा ध्यान दो I'm not saying anything I have said enough I'm gonna ask you like in next 5-7 minutes ठीक है तो फटा-फट से अब इसको पुड़ा वो कर लो जब आपक सिया फिर सिर्फ रिवर्स रिवर्स अप्रोजेट अबरी तिंग इवरिटिंग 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 झाल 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 झाल